आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel divine music में। आज मैं आपको बताऊंगी इस साल 2023 में श्राद्ध कब से शुरू हैं। इस बार pitru paksha की शुरुआत 29 सितंबर शुक्रवार से होने जा रही है और इसका समापन 14 अक्टूबर को होगा। पूर्वजों को समर्पित यह विशेष समय अश्विन मास के कृष्ण पक्ष से प्रारंभ होकर अमावस्या तक के 15 दिनों की अवधि होती है। इसे pitru paksha अथवा sarad paksha भी कहते हैं। परिवार के जिन पूर्वजों का देहांत हो चुका है उन्हें पितृ मानते हैं। व्यक्ति की मृत्यु के बाद जब तक उसका जन्म नहीं हो जाता वो सूक्ष्म लोक में रहता है। मानते हैं कि पितरों का आशीर्वाद सूक्ष्म लोक से परिवार वालों को मिलता है। pitru paksha में पितृ धरती पर आकर अपने लोगों पर ध्यान देते हैं और उन्हें आशीर्वाद देकर उनकी सभी समस्याएं दूर करते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी pitru paksha का क्या महत्व है। मान्यता है कि pitru paksha में श्राद्ध और तर्पण यानी दान करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। उनकी कृपा से जीवन में आने वाली कई प्रकार की रुकावटें दूर होती हैं। व्यक्ति को कई तरह की दिक्कतों से भी मुक्ति मिलती है। श्राद्ध न होने की स्थिति में आत्मा को पूर्ण मुक्ति नहीं मिलती है। pitru paksha में नियमित रूप से दान पुण्य करने से कुंडली में पितृदोष दूर हो जाता है। pitru paksha में श्राद्ध और तर्पण का खास महत्व होता है। pitru paksha में श्राद्ध की तिथियां हैं 29 सितंबर 2023 शुक्रवार पूर्णिमा श्राद्ध, 30 सितंबर 2023 शनिवार द्वितीय श्राद्ध, 1 अक्टूबर 2023 रविवार तृतीय श्राद्ध, 2 अक्टूबर 2023 सोमवार चतुर्थी श्राद्ध, 3 अक्टूबर 2023 मंगलवार पंचमी श्राद्ध, 4 अक्टूबर 2023 बुधवार षष्ठी श्राद्ध, 5 अक्टूबर 2023 गुरुवार सप्तमी श्राद्ध, 6 अक्टूबर 2023 शुक्रवार अष्टमी श्राद्ध, 7 अक्टूबर 2023 शनिवार नवमी श्राद्ध, 8 अक्टूबर 2023 रविवार दसवीं श्राद्ध, 9 अक्टूबर 2023 सोमवार एकादशी श्राद्ध, 11 अक्टूबर 2023 बुधवार द्वादशी श्राद्ध, 12 अक्टूबर 2023 गुरुवार त्रयोदशी श्राद्ध, 13 अक्टूबर 2023 शुक्रवार चतुर्दशी श्राद्ध, 14 अक्टूबर 2023 शनिवार सर्वपितृ अमावस्या। अब मैं आपको बताऊंगी pitru paksha में कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए। हिंदू शास्त्र में प्याज और लहसुन को तामसिक माना जाता है, जो हमारी इंद्रियों को प्रभावित करता है। pitru paksha की अवधि के दौरान खाने में प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। pitru paksha के दौरान कोई भी जश्न या उत्सव नहीं मनाना चाहिए और न इसका हिस्सा बनना चाहिए। इस अवधि में किसी भी तरह का जश्न मनाने से आपके पूर्वजों के प्रति उनकी श्रद्धा प्रभावित होती है। pitru paksha की अवधि को अशुभ माना जाता है, इसलिए इस दौरान कुछ भी नया शुरू न करने की सलाह दी जाती है। इस दौरान परिवार के सदस्यों को नए कपड़े भी नहीं पहनने चाहिए, कुछ भी नई चीज़ नहीं खरीदनी चाहिए। pitru paksha का समय पूर्वजों को समर्पित है, इसलिए इस अवधि में शराब या मांसाहारी भोजन के सेवन से भी बचना चाहिए। pitru paksha के दौरान नाखून काटना, बाल काटना और दाढ़ी बनवाने जैसे कामों से बचना चाहिए और नए कपड़े नहीं खरीदने चाहिए।
pitru paksha में हम अपने पितरों को नियमित रूप से जल अर्पित करते हैं। ये जल दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके दोपहर के समय दिया जाता है। जल में काला तिल मिलाया जाता है और हाथ में कुश रखा जाता है। जिस दिन पूर्वज के देहांत की तिथि होती है, उस दिन अन्न और वस्त्र का दान किया जाता है। उसी दिन किसी निर्धन को भोजन भी कराया जाता है या किसी ब्राह्मण को भोजन कराया जाता है। इसके बाद pitru paksha के कार्य समाप्त हो जाते हैं। श्राद्ध या pitru paksha आप अपनी घर की परंपरा के अनुसार करें। और श्राद्ध में खीर और पूड़ी का बहुत महत्व होता है। पत्ते निकाले जाते हैं, पत्तों पर पूड़ी पूड़ी रखकर कोए को खिलाई जाती है, जिससे कि हमारे पितृ जो हमारे पूर्वज हैं वो खुश हों, जिससे कि हमारे पूर्वज खुश रहें और हमारे जीवन में खुशहाली बनी रहे। धन्यवाद। ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे YouTube channel Divine Music को लाइक और सब्सक्राइब करें।